अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel and to my new video. I hope you are doing good. So आज के वीडियो की शुरुआत करूँगी मैं with this fish curry recipe. So one of my friend told me to share this recipe, so I said कि ठीक है, जब मैं कभी बनाऊँगी so I definitely shoot it. तो this is for you buddy. अच्छा जी, सबसे पहले इसका मसाला रेडी कर लेते हैं। यहाँ पर मिक्सर ग्राइंडर में हमने एक बड़े साइज़ का अनियन को है ना रफली चॉप करके ऐड किया है। उसके बाद एक बड़ा साइज़ का टमाटो है उसे भी चॉप कर लिया है। उसके बाद सिक्स टू सेवन या फिर फाइव टू सिक्स के अराउंड ग्रीन चिलीज़ ऐड की है और कुछ गार्लिक क्लोव्स और फिर एक टेबल स्पून ज़ीरा है, एक टेबल स्पून से थोड़ा कम है राई दाना और कुछ ब्लैक पेपर होल जो काली मिर्च होती है ना, थोड़े से वो भी लिए हमने। अच्छा जी, इन सबको अच्छे से ग्राइंड कर लिया। उसके बाद अम्मी ने बोला कि इसमें धनिया पाउडर जो होता है ना, कोरिएंडर पाउडर, वो भी ऐड कर देना है। तो यहाँ पर तीन टेबल स्पून अच्छे से मैंने इसमें कोरिएंडर पाउडर ऐड किया, उसको दोबारा से मैंने ग्राइंड कर लिया है। ओके, सो अब बारी आती है कि फ़िश को हम फ्राई कर लें। हम लोग है ना फ़िश को पहले फ्राई करते हैं और डायरेक्टली कभी भी ग्रेवी में इसको ऐसे ही नहीं ऐड करते हैं। तो इसको बिल्कुल थोड़े से ऑयल में फ्राई करेंगे। पहले सारे फ़िशेज़ को अच्छे से वॉश कर लिया है, सारे पीसेस को। और एक्चुअली मुझे इसका नाम नहीं पता कौन सी फ़िश है, but it was similar to rohu, मतलब टेस्ट सिमिलर था बट नॉट एग्जैक्टली सेम। अच्छा, उसके बाद जो गेहूँ का आटा होता है ना वो लिया है हमने, उसी में सारे पीसेस को ना हमने कोट कर लिया है और थोड़े से ऑयल में इसको फ्राई कर लेंगे on medium to high flame. बहुत ज़्यादा इसको नहीं पकाना है, बस इस, इस तरीके से बिल्कुल जब लाइट गोल्डन कलर आ जाएगा ना बस हमने निकाल लेना है। और सारे फिशेस को मैंने इस तरीके से फ्राई कर लिया है। बारी आती है हम ग्रेवी की जो प्रिपरेशन है वो स्टार्ट कर दें। तो जो कढ़ाई है उसमें लिया है मैंने ऑयल और उसके अंदर थोड़ा सा बिल्कुल जो मेथी दाना होता है ना वो ऐड किया है, बिल्कुल थोड़ा सा। और उसको जैसे उसका कलर चेंज होगा हमने जो मसाला प्रिपेयर करके रखा था ना तो वो ऐड कर देंगे। और उसके बाद जाएंगे सारे पाउडर्ड मसाले। हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर था, वन टेबल स्पून भर के मैंने रेड चिली पाउडर डाला था और उसके बाद सॉल्ट। अच्छा जी, तो इसको ना मसालों को अच्छे से भुनने देंगे और जब तक सारा पानी इसका you know evaporate नहीं हो जाता तब तक भुनेंगे। और उसके बाद इसमें ना जो खटाई होती है ना, अम्मी ने वो भी ऐड किया था फॉर दी टैंगीनेस। तो यहाँ पर दो पीसेस खटाई के ऐड कर दिए थे। जब मसाला अच्छे से भुन जाए तो उसके बाद इसमें हम पानी ऐड कर देंगे, जितनी हमें ग्रेवी चाहिए कंसिस्टेंसी उतनी। तो बस जैसे इसमें बॉईल आएगा पानी के अंदर तो ये जो सारे पीसेस हमने फ्राई करके रखे हुए थे फ़िश के तो वो भी ऐड कर देंगे। थोड़ा सा इसको और कुक होने देंगे for around ten minutes and that's it. हमारा fish curry is completely ready. और वैसे तो पहले मुझे फ़िशेज़ बिल्कुल पसंद नहीं हुआ करती थी और मुझे अभी भी नहीं पसंद है, बट कुछ गिने चुने जो वैरायटीज़ होते हैं ना तो बस मैं वो खा लेती हूँ और ये भी उनमें से एक था। अच्छा, सो ये नेक्स्ट डे का वीडियो है और हम सेम डे पर हमने आइसक्रीम नहीं खाई थी क्योंकि हम जब भी फ़िश बनती है ना घर में दूध से रिलेटेड कोई भी चीज़ हम लोगों को खाना अलाउड नहीं होता है रात में। तो ये दूसरे दिन रात में ना हम मुझे और मेरे भाई को क्रेविंग हो रही थी आइसक्रीम की, सो हमने जल्दी से ऑर्डर की थी। और ये वाला ना नया फ्लेवर था, चॉकलेट ब्राउनी इन्फ्यूज़ था इसमें, जो कि बहुत ज़्यादा यम लगा था मुझे। मतलब हम लोगों ने ना ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर अंदर पूरा डब्बा ख़त्म भी कर दिया था। तो बस यहाँ पर मैंने पहले अपने भाई के लिए सर्व किया है और फिर मैं इसे खाऊंगी एंड उसके बाद नेक्स्ट डे का वीडियो दिखाती हूँ।
Good morning everybody. So अभी सुबह हो चुकी है। I have done my breakfast and मेरे बेडरूम की हालत कुछ लुक एट that, ये माइलो ने किया है और uh, मैंने अपनी तक अपना ब्लैंकेट ने फोल्ड किया है। This is the outfit I wore last night because we had some guest over. And अच्छा ये तो अलग बात हो गई, मेरे डेस्क की भी हालत काफ़ी ज़्यादा बुरी है एंड uh, उससे ज़्यादा बुरी मेरे ड्रॉवर्स की हालत है। So yeah I need to clean all this stuff. और ब्रेकफास्ट कर लिया मैंने, मतलब चाय बाकी है, so I am gonna finish this. उसके बाद घर के काम ख़त्म करूँगी and then I am gonna come into my room. और uh, मुझे यहाँ पर कुछ चीज़ें भी लगानी है, मतलब ठीक है वो सब देखेंगे आगे। एंड हाँ ये भी क्लीन करना है, इसके अंदर भी बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है ये वाला ड्रॉअर भी, मतलब बहुत ज़्यादा स्टफ कलेक्ट हो गया। So I need to clean all this. Bed को भी क्लीन करेंगे। ये देखो, जस्ट लुक एट that, मैंने बुरखा भी इसी तरीके से टांग रखा है। That's my tripod. So yeah चलो भाई चाय पीते हैं। और कुरान मैंने इसलिए रखा है क्योंकि सुबह पढ़ी थी कल मैंने, एंड then मुझे इतनी ज़्यादा नींद आ रही थी, सो फिर मुझे हिम्मत नहीं हुई कि मैं बाहर जाके इसे रख सकूँ, इसलिए यहीं पर है। चलो भाई। अच्छा, सो मेरी दुख भरी कहानी तो पीछे वाले क्लिप में आप लोगों ने सुनी ली होगी, क्योंकि मुझे अभी सफाई करनी है अपने रूम की। तो पहले तो मैंने घर के काम ख़त्म किए, जो भी मेरी ड्यूटी होती है वो। उसके बाद मुझे पता नहीं क्यों इतनी ज़्यादा स्लीपी हेड में बनी हुई थी, मुझे बहुत ज़्यादा नींद आ रही थी। सो मैंने सोचा अपने लिए कॉफ़ी बना लेती हूँ। ऑल्दो मैंने सुबह चाय भी पी हुई थी और I am not a coffee person, but still मुझे क्योंकि काम करना था अभी, तो मैंने सोचा कि जल्दी से अपने लिए कॉफ़ी बना लेती हूँ। And actually it was a bad idea to make coffee in this cup, क्योंकि इसमें बिल्कुल स्पेस ही नहीं थी जिसमें मैं अपने जो स्पून को स्टर कर सकूँ अच्छे से। लेकिन ठीक है, जैसे भी बना ली मैंने। और यहाँ पर है ना, काम करते वक्त मैंने हेडफोन्स लगा रखे थे, इसलिए किचन में ही पड़ा हुआ था। सो अभी कॉफ़ी को फिनिश करूँगी मैं एंड उसके बाद फिर I am gonna go into my bedroom. अच्छा, सो ये वाले दिन में ना पता नहीं क्यों मुझे पूरा दिन बड़ा टायरिंग और यूज़लेस सा फील हो रहा था। I don't know why, ऐसे नहीं कि बहुत ज़्यादा मैंने काम किया था, but right from the morning मुझे ऐसे एकदम टायरिंग सा फील हो रहा था, इसलिए मैंने कॉफ़ी भी पीने की कोशिश की, जिसकी वजह से शायद मैं you know थोड़ा सा फ्रेश फील कर सकूँ, लेकिन स्टिल। और काम वाम ख़त्म करने के बाद मुझे दोपहर में एक रेसिपी भी शूट करनी थी, मतलब मैंने कीमा समोसा बनाया था। सो लेकिन मैं दोपहर में कर ही नहीं पाई इवेंचुअली, क्योंकि मैं काम ख़त्म करने के बाद और you know नमाज़ वगैरह पढ़ी ज़ोहर की, लंच करने के बाद I slept. और इतना लंबा वाला मैंने नैप लिया ना कि सीधा मैंने शाम को असर के वक्त सीधा मेरी आँख खुली है और फिर मैंने सोचा कि जल्दी से अब मैं रेसिपी शूट कर लेती हूँ, भले देर हो गई है तो क्या। So I eventually ended up doing things which I wanted to, लेकिन स्टिल ये इतनी टायरिंग क्यों फील कर रही थी, I still didn't get it. अच्छा चलो कोई नहीं, ये रोना धोना तो लगा ही रहेगा। तो अब मैं आ चुकी हूँ रूम में और सबसे पहले तो मैंने अपने कपड़ों को ठिकाने पर लगाया है, ब्लैंकेट को फोल्ड किया and now it's time to keep my jewellery on their place. Jewellery मतलब सिर्फ इयरिंग्स और बैंगल्स थी और कुछ हेयर क्लिप्स था।
ठीक है तो उसको मैं बाद में रखूँगी। फ़िलहाल है ना ये वाले ड्रॉवर को क्लीन करती हूँ because बहुत ज़्यादा इसमें धूल जमा हुई थी एंड ऑल्सो मैं यहीं पर खड़े खड़े हेयर कोम करती हूँ सो काफ़ी ज़्यादा हेयर स्ट्रैंड्स है ना इस वाले ड्रॉवर के अंदर भी आ चुके हैं। और ये देखिए मतलब ये मेरे नींद में रहने का नतीजा है या फिर जस्ट मेरी क्लमजीनेस है I don't know लेकिन आ, क्या हुआ कि ये मेरे हाथ से मतलब गिर गई और इसमें जो लिक्विड होता है ना वो थोड़ा सा स्पेल आउट हो गया बट कोई बात नहीं इसे वैसे मुझे स्प्रे करना ही था ना क्लीन करने के लिए। सो, बस मैंने टिश्यू पेपर से इसे जल्दी से क्लीन कर दिया है और उसके बाद सारी चीज़ें ना दोबारा से इसमें हम ड्रॉवर में रखेंगे। तो सबसे पहले ना ये वाला जो पाउच है तो इसमें मैंने अपना हेयर स्ट्रेटनर या hair curler I still don't know I think ये हेयर कर्लर है। मैंने एक बार इसे ट्राई किया था यूज़ करने का और मुझसे वो हुआ नहीं तो मैंने दोबारा इसे टच ही नहीं किया। एंड ऑल्सो अगर आप लोगों ने नोटिस किया होगा तो उसमें फेस रेज़र भी है। फेस रेज़र ही बोलते हैं हाँ फेस रेज़र था। सो उसे भी मैंने एक बार ही ट्राई किया था और उसका जो रिज़ल्ट है वो बड़ा ही बुरा आया। सो मैंने उसे दोबारा छूने की हिम्मत ही नहीं की। अच्छा जी, उसके बाद ये जो सारे मेरे हेयर एक्सेसरीज़ है तो उनको भी ठिकाने पे लगाएँगे हेयर कोम्स और ये ऐसे मेकअप रिमूव किया जाता है। और ये काफ़ी टाइम से यार मेरे पास पड़ा है मतलब ये ख़त्म ही नहीं हो रहा है। और उसके बाद बस थोड़ी सी ज्वेलरी वगैरह थी तो उनको भी मैंने रख दिया है। तो ये वाला ड्रॉ क्लीन हो चुका है एंड इस पर ना सामने टेबल पे काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हैं जो मैं यूज़ ही नहीं करती हूँ। I think मुझे अब फेंक देना चाहिए। लेकिन ठीक है, कोई बात नहीं, अगली बार मैं इसे फेंकने की ट्राई करूँगी और बस इसे भी जल्दी से क्लीन कर लेते हैं। That's it, ये वाला एरिया तो हो गया है, ज़्यादा कुछ मेहनत थी नहीं इसमें।
अच्छा सो अब मेरे डेस्क की बारी आती है तो जो डेस्क के ऊपर सारी चीज़ें थी ना, उनको पहले मैंने हटाया है और उसके बाद ड्रॉर्स में ना बहुत सारे पेपर्स जमा हो चुके थे, जिनकी मुझे बिल्कुल ज़रूरत नहीं थी तो अच्छा वो मैंने वो सारी चीज़ें निकाली और फिर उनको क्रश करके ना मैंने बस फेंक फेंक ही दिया। और आप लोगों को पीछे ना कुछ पेपर नज़र आएँगे जिसमें अरबिक लिखा हुआ था तो कुछ टाइम पहले ना मैं अरबिक सीखने की कोशिश कर रही थी मतलब बस यूँ ही यूट्यूब वगैरह से देख कर ही कुछ ज़्यादा you know professional type का कोर्स नहीं कर रही थी मैं, लेकिन मैंने उसको ज़्यादा दिन तक कंटिन्यू नहीं किया, बस दो तीन पेजेस ही उसमें मैंने लिखे हुए थे और अब तक तो मैं शायद वो भी भूल चुकी हूँ जो भी मैंने सीखा हुआ था। और उसके अलावा मेरी हदीस की बुक थी जिसमें मैं यूजुअली हदीस लिखती हूँ, नोट डाउन करती हूँ और मेरे स्टिकर्स थे। सो बस दैट्स इट. और ये वाला जो सेकंड ड्रॉवर है ना, इसमें ज़्यादा कुछ मैस था नहीं, मतलब मेरे स्टेशनरी की कुछ चीज़ें रखी हुई थी और मैंने अपनी एक दो बुक्स रख दी है उसमें। और ऊपर के एरिया में ना यहाँ पर ये वाला जो डायरी है मैंने रिसेंटली बाय किया है, सो मैं इसे यूजुअली ऊपर ही रखती हूँ अभी, ताकि मुझे ध्यान में रहे कि मुझे कुछ ना कुछ इसमें लिखते रहना है। मेरे हेडफोन्स आ गए हैं। अच्छा, और यहाँ पर है ना एक्चुअली मैंने अपने डेस्क के ऊपर है ना थोड़ी सी कलाकारी दिखाई हुई, मतलब मुझे यूजुअली जब कुछ लिखना होता था या फिर कैलकुलेट वगैरह करना होता था, सो मैं ना अपने डेस्क के ऊपर ही विद पेंसिल है ना कर लेती थी, मतलब मुझे पेपर को निकालने की भी ना मेहनत नहीं करनी होती थी। तो वो पूरा डेस्क में ना काफ़ी ज़्यादा मैंने चीज़ें लिख रखी है जो कि विजिबल है, तो मैंने उसको मिटाने की कोशिश की लेकिन वो नहीं मिटा। I don't know वो किससे मिटेगा, बट ठीक है कोई बात नहीं, इतना बुरा भी नहीं दिख रहा है। अच्छा जी, सो सारी क्लीनिंग वगैरह तो हो गई है डेस्क की और अब मैंने अपने बेडशीट को सही कर दिया है। बाकी जो कचरे जो मैंने निकाले हैं ना पेपर्स वगैरह, वो जब ब्रूमिंग होगी घर की, जब हमारी मेड करेगी तो वो सारी चीज़ें वो साफ़ कर लेगी। मैं ऑनेस्टली अब तक थोड़ी सी थक चुकी थी। अच्छा जी, ये जो बुक है ना वो आजकल मेरे बेड के बगल में ही नज़र आती है क्योंकि मैं इसे रोज़ रीड करती हूँ, स्पेशली रात में। दिन में भी कर लेती हूँ थोड़ा कम, लेकिन रात में तो ज़रूर लाजमी करती हूँ। और I guess एक वीक हुआ है मुझे इस बुक को स्टार्ट किए हुए और काफ़ी अच्छा मतलब मैंने रीड कर लिया है। By far I am loving this one और ऑलमोस्ट हाफ मैंने कंप्लीट कर लिया है इसका। अच्छा जी, सो यहाँ पर ना रूम के कोने में ना कुछ कुछ चीज़ें आपको नज़र आ रही होगी जिसे मुझे अभी भी फेंकना है। और ये देखिए कचरा, इतनी सारी चीज़ें जमा हो चुकी है, तो ये तो चलो हो जाएगा इंशाल्लाह क्लीन। और फिर अभी मुझे जाना है शावर लेने के लिए, फिर ज़ोहर की नमाज़ पढ़नी है, लंच करूँगी and then as I said कि मैंने अच्छा खासा नैप लिया हुआ था। फिर शाम को उठ के मैंने रेसिपी वगैरह जो है वो शूट की है, जो कि मैं जल्दी अपलोड करूँगी। एडिटिंग वगैरह हो चुकी है, बस थोड़ा सा काम उसका बचा हुआ है। और ये समोसा बनाते वक्त एक्चुअली ना ये जो पट्टी को फोल्ड करने में मैं थोड़ी सी कंफ्यूज हो रही थी स्टार्टिंग में, क्योंकि ये जो पट्टी है हम यूजुअली सिर्फ रमज़ान में ही यूज़ करते हैं, तो अभी यूज़ कर रही थी ना तो शुरू में थोड़ा सा मुझे फिगर आउट करना पड़ा। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह से एकदम फटाफट सारे समोसे बन गए हैं। अच्छा जी, so that's it for today's video. I hope you guys like this one और अगर पसंद आया हो so do give it a like and please subscribe to my channel. मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए ढेर सारा ख्याल रखना अपना। Stay positive, keep smiling and bye bye.